कृष्णा ये वासुदेवा ये हरिये प्रमात्मने प्रणता क्लेश नाशा ये गोविंदा ये नमो नमा जैमातादी मित्रो गोवर्धन पूजा कब है एक नवंबर की है दो नवंबर की है गोवर्धन पूजा का मूरत क्या है गोवर्धन पूजा कैसे आपको करने चीए इ इस कारिकरम में चर्चा करेंगे गोवर्धन पूजा को मित्रो अनकूट भी कहा जाता है कार्तिक महा शुकलपक्ष परतिपदा तिथी को गोवर्धन पूजा या अनकूट की पूजा की जाती है सबसे पहले हम जानते हैं कि दो नौमबर को है गोवर्धन या फिर एक को रात्री के आट बचकर 21 मिनट तक रहने वाली है प्रतिपदा तिथी तो यानि कि उध्या व्यापनी मत के अनुसार तिथी के अनुसार दो नौमबर को गोवर्धन पूजा मनाई जाएगी या याद रखिएगा आप गोवर्धन पूजा का मूरत क्या इसके बारे में च क्या आप पूजा कर सकते हैं दुफैर के बारे में पात करा तो दूफैर में मैं 30 आते हैं को वर्धन पूज या क्रिष्ण भगवान की चित्र अंकित करते हैं दिवार पे और भगवान की पूजा की जाती उनको अनकूट चावल का भोग लगाया जाता है तो गोवरधन में आपको किस प्रकार से पूजा करनी है इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं प्राता काल आपको क्या करना है कि सबसे पहले घर के अंदर गंगा जल से अच्छी तरा से शुद्धी कर ले और शुद्धी करने के बाद गायत्री मंत्र है तो गायत्री मंत्र का उचारण करते वे या फिर ओम त्रमकम जा मैं सुगंधी पूष्टी वर्दनम उर्वारुक में बंदनात मिर्तियो मुक्षे मामिरता या फिर जैसा मैंने बोला एक्रिष्णा आये वासु देवाये हरिये प्रमात्मने प्रणता क्लेश नाशा आये गोविंदा नमोनमये मंत्र का जाप करते हुए आप घर के अंदर गंगा जल का चिड़काव करें फिर प्राता काल में आपको गाये का गोवन लेना है उससे गोवर्धन परवत बनाना है क्रिष्ण जी की मूर्ती अगर आप बना सकते हैं क्रिष्ण जी की तजबीर आप जमीन पर बना सकते हैं या फिर आप दिवार पर बना सकते हैं उसको फिर आप आपको फूलों से सजाना ही याद रखेगा फिर उसके बाद ओम नमो भगवते वासुदेवायनमा ये मंतर बोलकर आपको दीपक, धूब, नेवेद्य, फल, फूल, इत्यादी आपको चड़ाना है उसके बाद सीधे हाथ में कुछ दक्षना लखके जौंतिल रखकर आप प्रातना केजिए कि मैं ये जो पूजा करने जा रहा हूं जा रहे हो तो कृष्ण भगवान जी मेरी पूजा से प्रशन हो और हमारे घर के अंदर काम सपलो तो इस प्रकार का संकल्प करके आप वहां पर छोड़ दीजिए जो आपने गोवर्धन परवद बनाया है और आपने जो कृष्ण जी की गोवर्धन परवद बनाई है कुछ लोग क्या करते हैं मित फोग आपको लगाना है साथी साथ इस दिन काई की बेल की और विश्वकर्मा की पूजा भी होती है तो वह पूजा भी यदि आपकी अपकी अपकी चाला हा ह। thinking एठ आपको कहीं कहीं लोग और यह मंत्र बोलते रहें अम्नों भगवते ब्रिक्रमा के बारे में इस प्रकार से आप प्रिक्रमा ले सकते इस सकते हैं कि आपको आर्थी कंदिया याद रखिए गार इस प्रकार से गोवर्धन में सरल पूजा पारठ आप कर सकते हैं कुछ लोगों के वहाँ पर लोकाचार मत अलग अलग होते हैं वह आप अपने छेत्र काल के अनुसार भी चीजें इसके अंदर जमा बढ़त कर सकते हैं तो मित्रों इस कारिकर में बढ़तना ही मुझे जिजी जाया जैमता दी